नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पंकज और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो जितने भी सारे क्वेश्चन मैंने लिया इस वीडियो में सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और त्रिकोणमिति से मैंने सारा के सारा क्वेश्चन लिया। टोटल इसमें चार क्वेश्चन मैंने गेस किया और चारों क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। तो शुरू से लेकर के लास्ट तक देखना और सॉल्व करना भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं ऐसे नहीं जो क्वेश्चन लिख दिया और बोल दिया कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नहीं, उसको मैं सॉल्व करके भी बताऊंगा। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट सेक्शन ये सब जरूर चेक करना, प्लेलिस्ट में जा कर के जरूर देखना, वहाँ भी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब जरूर मिलेंगे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है कि टू टेन थर्टी डिग्री बटे में one minus tan square thirty degree बराबर है। तो ये आपको ज्ञात करना है ये किसके बराबर है। ये ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में पूछा जा सकता है या दो नंबर में भी पूछा जा सकता है इस टाइप के क्वेश्चन। तो आइए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे हल या सॉल्व it भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे टू है तो टू लिखेंगे और बीच में मल्टीप्लाई रहता है तो मल्टीप्लाई का चिन्ह दो। टेन थर्टी डिग्री, अब टेन थर्टी डिग्री का मान क्या होता है तो वो होता है one upon root under three या करनी तीन कह सकते हैं, ये होता है। बटा लगा दो वन माइनस क्या है वन और minus tan square thirty degree, तो टेन थर्टी डिग्री का मान होता है वन अपान रूट थ्री। अब स्क्वायर है तो हम लगा देंगे स्क्वायर, तो मैंने लगा दिया स्क्वायर। चलिए आगे हम सॉल्व करते हैं। दो से एक में गुना करेंगे तो दो होगा, बटे में करनी तीन तो करनी तीन और बटाइए, बटा लगाइए मेन बटा। अब ये देखिए वन है तो वन और माइनस एक का स्क्वायर करेंगे, देखिए स्क्वायर है तो इसका मतलब दो बार गुना होगा, एक बट्टा रूट तीन जो है दो बार गुना होगा, यानी एक बट्टा रूट तीन गुने एक बट्टा रूट तीन, तो एक को दो बार गुना करेंगे तो एक गुने एक तो होगा एक ही होगा, बटा लगाइए। रूट तीन को दो बार गुना करेंगे तो रूट नौ और नौ का वर्गमूल क्या होता है तीन, तो हम लिखेंगे तीन, ठीक है, ये आ जाएगा हमारे पास, राइट। अब यहाँ से हम सॉल्व करते हैं भैया, दो बट्टे रूट अंडर थ्री है तो दो बट्टे रूट अंडर थ्री हो गया, राइट। अब यहाँ से इसके नीचे एक छिपा है, तीन और एक का एलसीएम लेंगे तो तीन, ओके। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, ये तो भिन्न का घटाव है, कर लेना आसानी से, इतना आ जाएगा, राइट। अब यहाँ से इसको हम इधर सॉल्व करते हैं, दो बटा में रूट तीन, ओके, बटा लगाइए। अब देखिए तीन में से एक गया तो क्या होगा हमारे पास भैया, तीन में से एक जाएगा तो दो होगा, क्या होगा दो होगा, और बटे में तीन है तो तीन। अब यहाँ से आगे आइए, दो बट्टे रूट तीन तो दो बट्टे रूट अंडर तीन, ओके। अब देखो मेन बटा है, बटा का मतलब गुना, तो मैंने गुना कर दिया, तीन जाएगा ऊपर और बट्टे में दो आ जाएगा, राइट, ये आ गया।
दो से दो कैंसिल, तो हमारे पास बचा तीन और बटे में करनी तीन, ये हो गया हमारे पास, ठीक है। तो तीन बटे करनी तीन हो गया, ओके। अब इसका हम परिमेयकरण भी कर सकते हैं, तो परिमेयकरण करेंगे तो क्या होगा, यानी रेशनलाइज, रूट अंडर थ्री ऊपर भी और नीचे भी रूट अंडर थ्री कर दो, ये गुना हो गया। तो हमारे पास जाएगा तीन रूट अंडर थ्री और बटे में इसको गुना करेंगे तो हमें आएगा सिर्फ तीन, तीन से तीन कट जाएगा, तो ये आ जाएगा रूट अंडर तीन, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर हो गया, ठीक है। तो ये होगा टेन साठ डिग्री की वैल्यू, है कि नहीं, कुछ भी हो सकता है ऑप्शन में, वो उसमें देख लेना, ओके। तो आई होप कि ये क्वेश्चन आप समझ गए होंगे, ठीक है। आइए दोस्तों अब हम लेते हैं भैया दूसरा प्रश्न जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आइए दोस्तों अब हम ये दूसरा प्रश्न सॉल्व करते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अक्सर बच्चे इस क्वेश्चन में तो फंस जाते हैं, चलिए हम सॉल्व करके आपको दिखाते हैं। सबसे पहले हम इसका मान लिखेंगे, ओके। चलिए मान पुट कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए कॉस 45 डिग्री, अब कॉस 45 डिग्री का मान क्या होता है, तो वो होता है एक बटा रूट अंडर दो होता है, राइट। अब मेन बटा लगाइए, ये बटा है तो सेक 30 डिग्री, अब सेक 30 डिग्री का वैल्यू होता है दो बटा में रूट अंडर थ्री, प्लस है तो प्लस लगा दीजिए, राइट। कॉसेक 30 डिग्री, अब कॉसेक 30 डिग्री का वैल्यू क्या होता है, वो होता है दो, तो हम दो लगा देंगे, इसके नीचे एक लगाइए, ठीक है, ये हो गया, ओके। अब आइए इसको इधर सॉल्व करते हैं, बराबर, ठीक है, याद रखना बराबर लगा करके फिर एक बटा रूट अंडर तीन है, दो है तो आप लगाइए एक बटा रूट अंडर भैया दो, और मेन बटा लगा दीजिए, रूट तीन और एक का एलसीएम लेंगे तो रूट अंडर तीन होगा, राइट। देखिए रूट तीन से रूट तीन कटेगा, दो बचेगा, और इधर आ जाएगा क्या, एक से रूट तीन में भाग देंगे रूट तीन, और रूट तीन से दो में गुणा करेंगे तो दो रूट अंडर तीन हो जाएगा, ये आ गया। और यहाँ से क्या करेंगे, सबसे पहले बात है एक बटा रूट तीन है तो हम लिखेंगे एक बटा रूट अंडर, सॉरी दो है तो रूट अंडर दो, बट्टा का मतलब होता है भाग, और भाग को हम गुना में ले जाएंगे तो नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, तो रूट अंडर तीन ऊपर जाएगा एंड बटा में दो प्लस के दो रूट अंडर थ्री इधर आ जाएगा, राइट। अब यहाँ से हम क्या करेंगे वो देख लीजिए, ठीक है, बराबर। देखो भाई एक से रूट तीन में गुना कर लो तो हो जाएगा हमारे पास रूट अंडर तीन एंड रूट दो से हम दो में गुना करेंगे तो दो रूट अंडर दो हो जाएगा, ओके। प्लस है तो प्लस एंड रूट अंडर दो से दो रूट अंडर थ्री में गुना कर देंगे तो क्या होगा हमारे पास, तो इसको हम बिल्कुल आसानी से लिख सकते हैं दो रूट अंडर छः, तीन दूना छः कर सकते हैं, ठीक है, ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से रेशनलाइज करेंगे, परिमेयकरण, हर का परिमेयकरण। चलिए करते हैं परिमेयकरण। तो दो रूट अंडर दो है तो दो रूट अंडर दो होगा। अब चिन्ह बदल जाता है, जो प्लस का है वो माइनस का। अब ये दो रूट अंडर सिक्स है तो दो रूट अंडर सिक्स हो जाएगा रेशनलाइज में, और नीचे भी सेम रहेगा दो रूट अंडर दो।
और माइनस के दो रूट अंडर छः, ठीक है, ये हो गया बराबर। अब इसको गुना कर देते हैं, रूट तीन से दो रूट अंडर थ्री में गुना करेंगे तो हम लिख देते हैं रूट अंडर थ्री और गुने में दो रूट अंडर दो गुना के रूप में लिख दिए, माइनस तो माइनस रूट अंडर थ्री को क्या लिख सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं रूट अंडर थ्री और गुने में दो रूट अंडर छः लिख दिया मैंने। अब बट्टा में देखिए ये है ए और ये है बी, ये है ए और ये है बी, तो A plus B into A minus B के रूप के गया है कि नहीं, तो इसका स्क्वायर कर देंगे और फिर इसका स्क्वायर, तो दो रूट अंडर हम क्या करेंगे, दो रूट अंडर दो का स्क्वायर, ठीक है, यानी ए स्क्वायर, अब माइनस बी स्क्वायर, तो बी के जगह पे दो रूट अंडर छः, तो दो रूट अंडर छः का स्क्वायर, ठीक है, ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ से क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, ये रूट अंडर तीन ज्यों का त्यों ही रहने दीजिए, गुना के कॉमन लेकर के हम इसको क्या करेंगे भैया, निकाल लेंगे, राइट। तो ये रूट अंडर थ्री तो रूट अंडर थ्री गुने में दो रूट अंडर छः तो दो रूट अंडर सॉरी दो है तो दो, और माइनस में इधर तीन रूट अंडर तीन और गुने में दो रूट अंडर छः, ठीक है, बट दो रूट अंडर दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा भैया, दो का स्क्वायर चार, और चार दूनी आठ, ये हो जाएगा आठ, और माइनस में इसका स्क्वायर दो का स्क्वायर करेंगे तो दो और ये छः है ना, छः का स्क्वायर करेंगे तो छः, यानी दो का स्क्वायर करेंगे तो चार होगा, छः का स्क्वायर छः, तो छः चौक चौबीस, ये हो जाएगा भैया चौबीस को तोड़ेंगे तो ठीक है, बराबर। अब बराबर से इधर आइए, अब क्या करेंगे इसमें कॉमन लेते हैं, रूट तीन रूट तीन मैच किया, दो और दो मैच किया है कि नहीं, इसमें रूट छः में भी मैच करेगा, छः को हम क्या लिख सकते हैं, रूट छः को लिख सकते हैं कुछ इस तरीके से, मैं आपको बताता हूँ, नहीं तो लिख ही दे क्या, देखो हम लिख ही देते रूट छः को, रूट छः जैसे है ना, तो इसको लिख सकते हैं रूट दो गुने रूट तीन लिख सकते हैं बिल्कुल, तो हम लिख देते हैं रूट दो गुने में रूट तीन, ठीक है, रूट छः को देखो तीन दूना छः हो जाएगा, है कि नहीं, ये हो गया। अब कॉमन ले लो, ये रूट तीन कॉमन तो ये मैच किया, ये देखो ये दो मैच किया तो ये भी दो मैच किया है ना, यानी दो रूट अंडर दो तो ये भी दो रूट अंडर दो है ना, और रूट अंडर तीन सब कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा क्या भैया, रूट अंडर तीन और गुने में दो रूट अंडर दो, ये कॉमन हो गया। अंदर बचेगा क्या हमारे पास, इधर कुछ नहीं तो एक बचेगा, और इधर बचेगा क्या, ये सब कॉमन हो चुका है, ये भी कॉमन, ये सिर्फ मात्र रूट अंडर तीन बचेगा, तो रूट अंडर तीन अब बट्टे में आठ में से चौबीस घटाएंगे तो माइनस का सोलह हो जाएगा, ठीक है, मैंने सोलह कर दिया। अब यहाँ से क्या करेंगे देख लीजिए, बड़ा आसान सा है। यहाँ से आपको करना क्या पड़ेगा, देखो सब में गुना कर दो, तो जब गुना करें रूट दो से रूट तीन में तो रूट छः, यानी दो रूट अंडर छः हो जाएगा, ओके। अब यहाँ पे क्या होगा, इंटू वन माइनस के रूट अंडर थ्री, ओके।
बटे में क्या है, माइनस के सोलह, तो माइनस के सोलह हो जाएगा। ओके, अब यहाँ से हम क्या करते हैं, सब में गुना कर देते हैं। इस समय दो रूट अंडर छः से एक में गुना करेंगे तो क्या होगा, दो रूट अंडर छः, है ना, या रहने देते इसको काट देंगे अलग से। चलो काटते हैं, आठ दूनी सोलह, कट गया इसको, कट गया तो यानी माइनस के आठ आ गया। ओके, अब देखो यहाँ पे हो जाएगा माइनस के छः, क्या हो गया माइनस के, सॉरी ये सौ छः हो गया, रूट अंडर छः इंटू वन और माइनस के रूट अंडर थ्री और बटे में माइनस के आठ हो जाएगा। अब ये माइनस हटाने के लिए ऊपर क्या करेंगे, हम माइनस ही कॉमन ले लेंगे। क्या करेंगे, माइनस कॉमन ले लेंगे। ओके, माइनस हटाने के लिए हम माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस के रूट अंडर छः कॉमन लेते हैं, यानी माइनस कॉमन हुआ तो प्लस का एक है तो वो माइनस का हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो और ये माइनस वाला प्लस का हो जाएगा, तो माइनस के रूट अंडर थ्री है तो ये हो जाएगा प्लस के रूट अंडर थ्री। ओके, और ये प्लस का है तो ये हो जाएगा माइनस के एक और बट्टे में हो जाएगा माइनस के आठ, ये माइनस से माइनस कैंसिल। अब सिंपल सी बात है, क्या कर दो, गुना कर दो सब में। चलिए हम गुना कर देते हैं, बड़ा आसान सा है। देखिए गुना करेंगे रूट छः से रूट थ्री में गुना करेंगे तो रूट अंडर क्या हो जाएगा अठारह, क्या हो जाएगा रूट अंडर अठारह। ओके, और माइनस के रूट छः से एक में गुना करेंगे तो रूट छः और बटे में आठ। चलिए आगे आंसर देखो, रूट अठारह को तोड़ लो, रूट अठारह तोड़ेंगे तो छत्री अठारह, या फिर अठारह को अगर फैक्टर करते हो मान लो दो से तो नौ होगा, फिर तीन से तो तीन आएगा, तो दो को तीन में से एगो तीन बाहर, ठीक है, सिर्फ बचेगा रूट अंडर दो अंदर, ठीक है, यानी रूट अठारह को तोड़े तो इतना माइनस के रूट अंडर छः और बटे में हो गया आठ, तो ये भैया आंसर आ गया, ठीक है। ओके, इस तरीके से आंसर आ चुका है, ये देख लो इसका आंसर सॉल्व। आइए दोस्तों अब हम क्या करते हैं, इसका तीसरा सवाल लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं तीसरा सवाल, तीसरा सवाल है, देख सकते हैं वन प्लस के साइन ए बटे वन माइनस के साइन ए रूट अंडर बटे सेक ए प्लस टेन ए, ये हमको सिद्ध करके लाना है। बड़ा आसान सा सवाल है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे परिमेयकरण करना ही पड़ेगा। तो कैसे करेंगे, सबसे पहली बात है जो है वो लिख लो पहले, वन प्लस के साइन ए तो हम लिखेंगे साइन ए और बटे में वन माइनस के साइन ए तो हम लिखेंगे साइन ए। अब ये रूट अंडर, अब हम क्या करते हैं, गुना का चिन्ह लगाते हैं, अब परिमेयकरण करते हैं। वन माइनस के साइन ए तो क्या हो जाएगा, वन प्लस के साइन ए, ओके, और बटे में हो जाएगा वन प्लस के साइन ए, ठीक है, रूट लगा दो, लगा दिया मैंने, बराबर ये हमको सिद्ध करके लाना है, जो का तो रहने दो, ठीक है। या अब हम क्या करेंगे, देखो वन प्लस के साइन ए, वन प्लस के साइन ए, रूट में ही ये तो है, तो वन प्लस के साइन वन प्लस साइन ए, दोनों को क्या करेंगे हम मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों सेम है तो इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। तो हम लिखते हैं क्या, वन प्लस के साइन ए और इंटू वन प्लस के साइन ए, तो इसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, और बटा लगाइए, वन माइनस के साइन ए वन प्लस के साइन ए, तो A square minus B square के रूप के गया, तो वन का स्क्वायर तो वन ही होगा, ठीक है, और बी का स्क्वायर यानी साइन का स्क्वायर करेंगे तो माइनस के साइन स्क्वायर ए होगा, ठीक है, ये आ गया, लगा दीजिए ऐसे बट्टा, ओके, बराबर में ये हमको सिद्ध करना है सेक ए प्लस के टेन ए, इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे तोड़ दो, तो हम तोड़ देते हैं, ठीक है। कैसे तोड़ेंगे, सिंपल सी बात है, या फिर पहले रूट को ही हटा लो तो बेहतर रहेगा मेरे ख्याल से, है ना। कैसे हटेगा, दोनों को बराबर करो, पहले क्या करेंगे, वन प्लस के साइन ए, ठीक है, और इसका होल स्क्वायर तो होल स्क्वायर, और बटे में वन माइनस साइन क्या होता है, कॉस स्क्वायर ए के बराबर, तो कॉस स्क्वायर ए, रूट है तो रूट। अब बताइए यहाँ भी स्क्वायर, यानी रूट तो इसके ऊपर भी इसके ऊपर, तो यहाँ भी स्क्वायर यहाँ भी स्क्वायर, तो अच्छा हम इसको डायरेक्ट क्या करते हैं, कुछ इस तरीके से करते हैं, बराबर इधर आप सॉल्व करते हैं, या, या क्या कर सकते हैं इसको, देखो वन प्लस के साइन ए, ताकि आपको भी तकलीफ ना होगा, बटे में कॉस ए, दोनों का स्क्वायर इसका भी स्क्वायर, तो एक साथ होल स्क्वायर कर सकते हैं, रूट तो रूट। अब क्या करेंगे, इस स्क्वायर से रूट कट जाएगा, पता है ना, तो स्क्वायर से रूट कट जाएगा तो हमारे पास क्या हो जाएगा कि वन <clears throat> प्लस के साइन ए और बटे में क्या हो जाएगा कॉस ए, ठीक है। अब देखो ये अब बट्टा में हो गया, इसका मतलब एक के बटे भी कॉस ए और साइन ए के भी बटे में कॉस ए, तो वन बटे कॉस ए क्या होगा, सेक ए होगा, क्या होगा भाई, सेक ए, आप प्लस साइन ए बटे भी कॉस ए, तो साइन ए बटे कॉस ए यानी साइन थीटा बटे कॉस ए क्या होता है, टेन थीटा, तो हम लिख सकते हैं टेन थीटा यानी टेन ए। और यही तो आपको लेकर के आना था भाई, यही तो आ गया, यही तो सिद्ध करना है, यहाँ पे देख सकते हो, है ना। ये तो हम रख देते हैं सेक ए प्लस में टेन ए, ठीक है, यानी लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड, अ, सिद्ध हो गया, ओके, प्रूव सिद्ध हो गया। आइए अब दोस्तों चौथा प्रश्न लेते हैं। चौथा प्रश्न यहाँ पे दिया है nine sec square A minus के नौ टेन स्क्वायर ए बराबर है, ये तो सिंपल है, नाइन कॉमन ले लो तो इधर होगा सेक स्क्वायर ए और माइनस के टेन स्क्वायर ए, ये हो जाएगा, कॉमन ले लिए तो, ओके। अब यहाँ से क्या करेंगे, देखो नाइन है तो nine, sec square A minus के टेन स्क्वायर ए क्या होता है, एक होता है, इसका फॉर्मूला एक होता है, तो एक हो जाएगा, तो नौ से एक में गुना करेंगे तो नौ आ जाएगा, इसका आंसर नौ हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप के भी एक, एक नंबर में क्वेश्चन आता ही रहता है। आई होप कि ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझ गए। वीडियो पसंद आया तो भाई अभी से लाइक करो और दोस्तों को भी शेयर करना, ठीक है।